कल sipahi bharti परीक्षा हुई थी, दो चरण में हुई थी और उसके बाद धांधली का मामला सामने आ रहा है। लगभग 126 युवा जो है गिरफ्तार हो गए हैं और मुन्ना भाई एंड गैंग्स का भी बात सामने आ रहा है। चाहिए सब तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए माले विधायक sandeep saurav जी जुड़े हुए हैं। सर, इतना 126, लगभग 126 लोग गिरफ्तार हो गए हैं, पेपर लीक का भी मामला सामने आ रहा है और धांधली भी आ रहा है, क्या कुछ कहेंगे इस पर?
देखिए, अगर पेपर लीक का मामला है तो तो दुर्भाग्यपूर्ण है, और लेकिन ये तो जांच का विषय है क्योंकि कुछ अखबारों में भी तो कोई बहुत स्पष्ट नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर है कि कुछ लोग कदाचार करते हुए, नकल करते हुए पकड़े गए हैं, कुछ लोग आंसर ले गए थे बाहर से, ऐसा सुनने में आ रहा है। तो इसकी विधिवत जांच होगी और हमारा मानना है कि अगर कहीं से भी पेपर लीक की कोई गुंजाइश दिखती है और जो अभ्यर्थी इस परीक्षा को दे रहे हैं अगर उनके साथ इंसाफ होता हुआ नहीं दिखता है तो सरकार को तत्काल संज्ञान लेकर के कार्रवाई करनी चाहिए। और कुछ एक जनरल मेथड मजबूत बनाना होगा, क्योंकि लंबे समय से हम देखते हैं कि पेपर लीक की समस्याएं परीक्षाओं में और सभी राज्यों में ये है। अभी तो राजस्थान में सरकार ने कहा कि जो पेपर लीक में पकड़े जाएंगे उनको आजीवन कारावास होगा, तो उस तरह का सख्त कानून वहाँ बना करके एक मैसेज दिया गया।
जी।
हम तो नहीं करेंगे आजीवन कारावास ही बनाइए, लेकिन एक कुछ सख्त इसका मैकेनिज्म सरकार सोचे और इस परीक्षा में अगर कोई धांधली गड़बड़ी हुई है तो उस पर तत्काल कार्रवाई हो।
सर, ये भी सुनने में आ रहा है कि ब्लूटूथ लेकर अंदर जा रहे थे, तो क्या सिक्योरिटी इतनी टाइट नहीं थी?
वही मैं देख रहा हूँ कि माने सरकार जो है वो इतनी सारी परीक्षाएं बिहार में होनी है और कई सारे सेंटर्स जो हैं वो इस तरह की लापरवाहियां करेंगे, तो ऐसे सेंटर्स को सरकार चिन्हित करे जिन सेंटर्स पे इस तरह की कमियां हैं। ब्लूटूथ लेकर के अगर कोई घुस रहा है, आप जांच भी कर रहे हैं तो कैसे निकल रहा है, तो हो सकता है क्या मामला हो तो जांच का विषय है, लेकिन अगर ऐसा है तो उस तरह के सेंटर्स पे भी कार्रवाई हो।
कंकड़बाग में ही ये सब मामला सामने आया है, लगभग 126 लोग गिरफ्तार हुए हैं, वहाँ के पुलिस ने भी गिरफ्तार कर लिया है। तो ये सब चीज़ ऐसे हो क्यों रही है? क्योंकि जहाँ पे एग्ज़ाम देने जाते हैं दो घंटे पहले बुला लिया जाता है कि चेकिंग करेंगे सही से, तो जब चेकिंग सही से कर रहे हैं तो ये सब कैसे निकल के आ रहा है, किसकी गलती आप बोलेंगे?
में एक से एक शातिर वाले लोग भी रहते हैं, आप चेकिंग कीजिए, कुछ लोगों के दिमाग में यही चल रहा है और फिल्मों में एक से एक इस तरह का सीन भी दिखाया गया है तो उस तरीके को भी लोग अपनाते हैं। तो इस तरह का हो, लेकिन सरकार मुस्तैद रहे। और क्योंकि बिहार में इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हाल में ही सरकार ने, बिहार सरकार ने अभूतपूर्व तरीके से कई एक बहालियों को रिलीज़ किया है। शिक्षक के मामले में दो शिफ्ट का बहाली चल रहा है, फिर आपका बिहार पुलिस में चल रहा है बहाली, स्वास्थ्य विभागों में बहाली आया हुआ, बिहार कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से इक्कीस हज़ार कुछ बहाली है। तो ऐसी तमाम बहालियाँ हो रही, तो इसलिए सभी बहालियों को देखते हुए सरकार को चाहिए कि जितनी परीक्षा से लेने का जो मैकेनिज़्म इनका है, उनके अंदर अगर कोई सांस्थानिक दिक्कत है तो उसको तो सॉर्ट आउट करे, और जो करप्ट या इस तरह के लापरवाह अधिकारी हैं उनको चिन्हित करके उनको वहाँ से हटाए।
सेटर्स को बैठाने का भी बात आ रहा है। चलिए मान लिए ब्लूटूथ का कोई ये रहेगा, लेकिन किसी और के जगह पे कोई और एग्ज़ाम दे रहा है, ये कैसे हो सकता है?
सब लोग जानता है गलत है तो माने, और सब लोग जानता है कि होता है
जी।
और हर समय हुआ है, लेकिन इसको मिनिमाइज़ किया जाए, कम किया जाए, हम यही चाहते हैं। सरकार इस पर संज्ञान ले लेगी।
तो इसमें तो फंस रहे हैं जो बच्चे मासूम हैं, जो पढ़ के गए हैं और एग्ज़ाम दे रहे हैं।
तो मासूम खाली थोड़ी फंस रहे हैं, जो 109 लोग गिरफ्तार हुए वो नहीं फंसे हैं, जो लोग अरेस्ट हो गए हैं, जो गलत गलत कर रहे थे अरेस्ट हो गए, अभी वो लोग तो हाँ, तो वो भी तो वही ना फंसे मेन।
जी। तो उन्हें तो पता था कि सरकार पकड़ेंगी ही।
बाकी सरकार अगर इस तरह का होगा कि परीक्षा में कदाचार ज़्यादा हुआ है, पेपर लीक हुआ है, सरकार अगर रद्द करने का फैसला लेती है तो फिर से परीक्षा होगा।
आप
लेकिन ये तो मैसेज देना भी ज़रूरी है कि हम कार्रवाई कर रहे हैं। अब ये 109 लोग अगर हैं, 100 से ज़्यादा लोग कह रहे हैं लोग कि गिरफ्तार हैं, अखबार में ही अच्छा छपा हुआ था किसी में, तो अगर वहाँ पे लोग पता चलता है कि 100 से ज़्यादा लोग गिरफ्तार हैं तो समझिए कि संख्या बढ़ेगा ना, वो तो लोग बताएंगे कि कैसे कैसे हुआ है, उस पर जाँच होगी, जाँच होगी कार्रवाई होगी, तो ये प्रक्रिया है इसका।
जी। आप ये सारे चीज़ों को, सिपाही भर्ती परीक्षा को और इतना धांधली को किस तरह से देख रहे हैं?
ये हम मानते हैं कि ये दुर्भाग्यपूर्ण ही है छात्रों के लिए, तो बड़ा संकट होता है बेचारे लोग।
जी।
एक छात्र जो है वो अपने घर से कितना दूर जाता है परीक्षा देने, परीक्षा दे के आता है, उससे पहले की तैयारियां होती हैं, तमाम चीज़ें, तो दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन कार्रवाई होगी और अरेस्टिंग हो ही रहा है इसमें।
जी, तो आप साफ तौर पर सुन सकते हैं किस तरह से बोलना है माले विधायक sandeep saurav जी का। इनका कहना है कि दुर्भाग्यपूर्ण है, ये चीज़ नहीं होना चाहिए और जो अभ्यर्थी हैं उनको काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ती है। एग्ज़ाम इतनी मेहनत से पढ़ाई करते हैं, लेकिन जो गैंग रहती है, मुन्ना एंड गैंग्स जो रहते हैं, उनके वजह से ये सब परेशानियां झेलनी पड़ती है और धांधली का मामला सामने आता है। देखना लाजमी रहेगा कि सरकार कैसे संज्ञान लेती है इस चीज़ का। बने रहेगा kashish news के साथ, मैं काजल सर्वेश।